हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। आज मैं आप सबको जो मैंने कंपटीशन में अपनी चॉकलेट्स बनाई थी वो बताने जा रही हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें क्योंकि इसमें मैंने बहुत सारी टेक्निक्स यूज़ करी हैं और ये फर्स्ट टाइम मैं अब वीडियो डाल रही हूँ टेक्निक्स के ऊपर और जो भी मैंने इस पर चीज़ यूज़ करी है फर्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ। सबसे पहले आज हम इस वीडियो में cocoa butter यूज़ करेंगे जो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग भी है और जो हमारी bonbons जो मैंने बनाई थी फर्स्ट टाइम जो मैंने bonbons बनाई थी उसमें हमने यूज़ भी किया था। और ये cocoa butter मैंने मिनिमल का लिया है जो कि अच्छे रिव्यूज़ थे जिसके अमेज़ोन से लिया है, टू हंड्रेड रुपीज़ का, आई थिंक हंड्रेड ग्राम है ये। तो आप मतलब मैं मिनिमल ही सजेस्ट कर रही हूँ क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगा। इसमें लूज़ वाला भी था बट वो मुझे नहीं पता था एडिबल था कि नहीं था, बट ये तो प्योर एडिबल लिखा हुआ था इस पर, तो मैंने यही ले लिया। अब इसको भी चॉकलेट की तरह छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे क्योंकि जल्दी मेल्ट करना था मुझे, तो मैंने छोटे छोटे पीसेस कर लिए। और आप चाहे तो इसे डबल बॉयलर की हेल्प से या फिर माइक्रोवेव कर सकते हैं। मैंने इसे डबल बॉयलर की हेल्प से मेल्ट कर दिया था। और जो रेस्ट बटर था वो मैंने ज़िप लॉक बैग में डालकर रख दिया था। आप इसे रूम टेम्परेचर पर रखना है बटर को, ऐसे कोई इसको फ्रिज वगैरह में स्टोर नहीं करना, चाहे तो फ्रिज में रख सकते हैं बट मैंने इसे रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ है। और अब इसे हम मेल्ट कर लेंगे और ये देखिए हार्डली तीन से चार मिनट में ये मेल्ट हो चुका था। और अब हम इसमें कलर डालते हैं। तो मेरे पास जो कलर है वो ऑयल बेस कलर है और बटर में ऑयल बेस कलर मुझे तो मतलब पहले ही डाउट था कि नहीं मिक्स होगा अच्छे से, बट थोड़े से एफर्ट्स लगाने के बाद ये मिक्स हो गया था। बट cocoa butter के लिए I would suggest powder colours और मेरे पास पाउडर कलर्स नहीं है, मैं यही ऑयल बेस्ड कलर जो होता है वही यूज़ करती हूँ। और पाउडर कलर्स में भी ना चॉकलेट कलर जो होता है वही लीजिएगा, उसमें भी बहुत तरह के कलर्स आते हैं। और आज हम bonbons बनाने वाले हैं, तो ये मेरे पास पॉलीकार्बोनेट मोल्ड है। ये मोल्ड थोड़े कॉस्टली रहते हैं बट bonbons के लिए वाले मोल्ड ही जो है प्रोफेशनल चॉकलेट जो होती हैं इनमें ही बनती हैं। और जो वहाँ पर हमने चॉकलेट्स बनाई थी इन्हीं मोल्ड्स में बनाई थी सबने, मतलब bonbons जो बनाए थे इन्हीं वाली मोल्ड्स में बनाए थे। और मैंने यहाँ पे एक गलती कर दी थी, मेरे पास एक फूड कलर पड़ा था ग्रीन कलर का, वो मैंने अपने इस बटर में डाल दिया था। जो बटर का कलर था वो ब्लैक हो गया था, तो वो जो red colour था वही बहुत सुंदर लग रहा था। अब किसी ब्रश की हेल्प से या अपनी फिंगर की हेल्प से भी जो इसका बेस है, मोल्ड का जो बेस है और जो मोल्ड का शेल है, आपको उसको पूरा कलर कर लेना है। आप ये काम एयर ब्रश से भी कर सकते हैं बट मेरे पास एयर ब्रश नहीं है तो मैंने सिर्फ अपने ब्रश की हेल्प से किया था ये काम। और अब इसे मोल्ड को फाइव टू सेवन मिनट के लिए हम फ्रिज में रख देंगे और अच्छे से ये सेट हो जाएगा। और ये आप देख सकते हैं जो हमारा बटर है वो अच्छे से मोल्ड के ऊपर लग गया है। हाँ, कलर इतना अच्छा नहीं आया जितना अच्छा पाउडर कलर से आएगा। और अब हम white chocolate से ये सारे शेल्स को फिल कर देंगे। जो शेल्स है वो अच्छे से फिल करने हैं और अगर आपने शेल्स फिल नहीं किए तो क्या होगा वो लास्ट में दिखाती हूँ वीडियो में। आप एयर ब्रश टेक्निक भी यूज़ कर सकते हैं इसमें, बट वो थोड़ी हाई लेवल की हो जाती है, उस पर भी आएंगे धीरे धीरे। और अब मैंने जो ये मोल्ड है वो पूरा फिल कर दिया। अब इसे थोड़ा उल्टा कर देंगे और एक्स्ट्रा जो चॉकलेट है उसे निकाल लेंगे।
मैं नाइफ़ से जो एक्स्ट्रा चॉकलेट है वो स्क्रैप आउट कर रही हूँ। आप स्क्रैपर की हेल्प से ये काम कर सकते हैं और उससे बहुत ईजिली हो जाएगा। मोल्ड को अच्छे से क्लीन कर लेना है। आप चाहे तो इसमें सिंपल चॉकलेट्स भी बना सकते हैं। मैं bonbons बना रही हूँ। अगर आपको है कि आपको सिंपल चॉकलेट्स बनानी है तो आप अपना जो ये मोल्ड है उसे फुल कवर करें और 10 मिनट के लिए 15 मिनट के लिए इसे फ्रिज में सेट होने के लिए रख दें। इन मोल्ड्स में जो चॉकलेट है वो बहुत टाइम लेती है सेट होने के लिए, इसलिए 10 से 12 मिनट आपको सेट होने के लिए रख सकते हैं, चॉकलेट को सेट होने के लिए रख सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर स्ट्रॉबेरी गनाश लिया है, उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया हंड्रेड ग्राम जितनी स्ट्रॉबेरीज़ हैं उनको एक बार मडल कर लिया है। और अब मैंने 50 ग्राम जितनी, सॉरी 100 ग्राम जितनी शुगर ली है, उसको एक बॉयल ले लिया है शुगर को और उसमें हमारी जो स्ट्रॉबेरीज़ थी उसको डाल दिया है, जो मडल्ड स्ट्रॉबेरी थी उनको डाल दिया है। और अब उसमें 150 ग्राम जितनी white chocolate डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और हमारी जो स्ट्रॉबेरी क्रीम है वो रेडी हो जाएगी। आफ्टर फिलिंग द मोल्ड अब हम इसे 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे और 10 मिनट के बाद जो white chocolate थी उसी को वापस इन मोल्ड्स के ऊपर डाल देंगे, इन कैविटीज़ के ऊपर डाल देंगे। एक टिप देती हूँ यहाँ पर, ध्यान रखिएगा जो आपको मोल्ड है वो फिलिंग से ज़्यादा नहीं भरना है, उसके बाद वरना क्या होगा, जो आप white chocolate से लेयर बनाओगे या फिलिंग को बंद करोगे तो उसको बंद करने में बहुत प्रॉब्लम आएगी। जैसे मेरी 2-3 कैविटीज़ में एक्स्ट्रा फिलिंग हो गई थी तो बाद में बहुत प्रॉब्लम आ रही थी, तो इसलिए जो फिलिंग है उसको थोड़ा कम ही फिल करना है हमें और जो एक्स्ट्रा चॉकलेट है वो हम स्क्रैप आउट कर लेते हैं। मैं कोई भी बेरीज़ की लाइक ब्लूबेरी, रास्पबेरी, कोई भी बेरीज़ की इस तरह से जो मैंने फिलिंग की रेसिपी बताई है वो बनाकर फिल कर सकते हैं, या कोई भी सीजनल फ्रूट की आप इसमें फिलिंग बनाकर फिल कर सकते हैं। मैंने वहाँ पर इसमें थोड़े से स्ट्रॉबेरी चंक्स भी डाले थे। उन स्ट्रॉबेरी चंक्स के लिए मैंने क्या किया था, स्ट्रॉबेरीज़ को अच्छे से चॉप करके 24 आवर्स के लिए फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख दिया था, तो वो थोड़े हार्ड हो गए थे, तो वो भी मैंने इसमें अपनी जो फिलिंग है वो फर्स्ट लेयर white chocolate थी, उसके बाद वो स्ट्रॉबेरी चंक्स थे और देन हमारी जो ये फिलिंग थी एंड then white chocolate थी, ऐसे बनाया था मैंने और इसका जो टेस्ट था वो बहुत ही ज़्यादा औसम था। अब हम इस मोल्ड को कवर करके 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। bonbons के लिए जो हमारा मोल्ड है वो अच्छे से फ्रिज में सेट होना चाहिए, जो हमारी चॉकलेट्स है वो अच्छे से सेट होनी चाहिए, तभी वो डीमोल्ड होती हैं। और इसको निकालना भी हमें टिल्ट करके एकदम हमें स्ट्रेट ही नहीं निकालना है, क्योंकि स्ट्रेट निकालते तो जो हमारी चॉकलेट्स है वो टूट जाती है। और आप देख सकते हैं हमारे bonbons कितने सुंदर लग रहे हैं। अभी जो कलर है वो इतना अच्छा नहीं आया क्योंकि पाउडर कलर नहीं थे मेरे पास। वहाँ मैंने पाउडर कलर के साथ बनाए थे bonbons, तो बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहे थे। और जो वहाँ के शेफ्स थे वो मुझे कह रहे थे वाओ एयर ब्रश इफ़ेक्ट दिया आपने, बहुत ही सुंदर इफ़ेक्ट दिया आपने, जबकि मैंने वो सिर्फ ब्रश के साथ ही इफ़ेक्ट दिया था।
आई होप आपको ये बॉनबॉन की रेसिपी अच्छी लगी होगी और वहाँ पर भी जजेस को ये वाली जो chocolate bonbons थे बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगे थे। मतलब मैंने सिक्स पीसेस बनाए थे और सिक्स पीसेस ही ऑन द स्पॉट ख़त्म हो गए थे, सब जजेस ने खा लिए थे। क्योंकि इसके अंदर आपको जब आप बाइट करोगे तो इसके अंदर एक लिक्विड फिलिंग मिलती है, स्ट्रॉबेरी चंक्स मिलते हैं और जो हमारी चॉकलेट है उसका फ्लेवर आता है। मतलब थ्री फ्लेवर्स आपको एक ही बॉनबॉन के अंदर मिल रहे हैं, तो वो बहुत अच्छा फ्लेवर था, मतलब टेस्ट था। और जब मैंने घर पर बनाए थे तो मतलब उसके बाद मैंने जब इसको टेस्ट किया तो वाकई में ये बहुत अच्छे थे। चॉकलेट में जो शाइन है वो थोड़ी कम इसलिए लग रही है क्योंकि अच्छे से जो हमारी बटर की लेयर थी वो नहीं बन पाई है, कलर की लेयर थी वो नहीं आ पाई है। और अभी कुछ bonbons अच्छे से सेट नहीं हुए थे तो मैंने वापस फ्रिज में रख दिया है और मैं आपको एक बॉनबॉन कट करके दिखाती हूँ। और अभी ये थोड़ा हार्ड था, चॉकलेट जो थी फ्रिज से निकाली हुई थी मैंने वापस से, तो इसलिए थोड़े से इसको कट करने में प्रॉब्लम हो रही थी। और ये देखिए इसके अंदर जो फिलिंग है, लिक्विड फिलिंग है, जब आपके माउथ में जाएगी तो यू विल गेट अलग ही टेस्ट मिलता है। मतलब ऊपर से आपको लगता है कि हार्ड होगी और अंदर से एकदम लिक्विड वाली फीलिंग मिलती है। तो चलिए आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कर देना। और मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। और जल्दी मिलूँगी नेक्स्ट कॉम्पिटिशन वीडियो के साथ। Bye bye.